हेलो क्लास 10 थे स्टुडेंट्स के सेकंड एक्सेसाइज के लास्ट कोशिन एन इसिक्स कोशिन को अब आज की विदम सौल करेंगे कोशन है कोटेज इंडेस्ट्री प्रेडूसर साथीन नंबर ऑफ पॉटरी आर्टिकल्स इन दे मतलब कोई आर्टिकल बना रही है आर्टिकल एक बुक को बनाने में एक बुक को बनाने में कितना खर्चा हो रहा है और एक आर्टिकल को बनाने में कितना खर्चा लग रहा है और एक आर्टिकल को बनाने में कितना खर्चा लग रहा है दोनोई चीज नहीं पता है लेगिन question में बोल दिया है कि cost of production of each article यानि एक article को बनाने में कितना खर्चा लग रहा है three more than twice the number of article यानि तीन जादे दुगना of number of articles के अभी इसका मतलब समझा जाएगा परसान नहीं होगेगा question में क्या रहा है if the total cost of each production on that day was 90 किसी एक particular day पर total cost of production जो है वो 90 रूपीज है total cost question में यहाँ पर total cost दिया है कि 90 है क्या रहा है कि number of articles प्रता करिए और cost of each article भी पता करिए question tough नहीं है easy है देखिए same type का question मैंने इसी exercise के second question के second part में उताया था question number two इसी exercise का part two उसको देख क्या यह है आपको यहाला questions hundred percent समझा आगा डिट्टो सेम है वहाँ पर टॉय बोला था और यहाँ पर आर्टिकल बोला है बस इतना ही बदला है question वहाँ पर टॉय बोला था और यहाँ पर आर्टिकल question number two part two ठीक है आपको playlist का link मिल जाएगा आप जब मेरे चैनल पर जाएगे question wise playlist देखेगा तो वहाँ पर अगर आपने नहीं देखा है तो जिन्होंने देखा होगा उनको समझवा रहा होगा कि question असान है टफ नहीं देखेगा हमें यह तो नहीं पता ना कि कितने बुक्स बन रहे हैं कितने आर्टिकल्स बन रहे हैं तो हम दों मालेंगे कि नंबर आफ आर्टिकल्स जो है वह एक्स है नंबर आफ आर्टिकल्स क्या है एक्स है ऐसा मैंने माल लिए ठीक है question में कह रहा है कि जो cost of production यह भी नहीं पता मतलब एक एक आर्टिकल्स को बनाने में कितना खर्चा हो रहा हो नहीं पता cost of one article माल ले रहे है वाई माल ले रहे cost of one article वाई रुपेज मतलब एक आर्टिकल्स को बनाने में वाई रुपेज लग रहे है ठीक है question में आगे hint यह दिया है cost of production of each article was three more than twice the number of article cost of production of each article यह क्या है three जादे है is याने equal three जादे याने three plus twice the number of article produced that day twice twice मतब दो गुना ना two multiply by number of articles number of articles produced ठीक है देखे cost of each article हमने वाई माना था तो य कोस्ट three three plus two two multiply by number of article हम लोगो ने एक्स माना है यह यह वाई की वाई क्या होगे three plus two x चाहिए तो हम इसे हैसे लिख सकते हैं वाई कोस्टो टू एक्स प्लस थी वाई की वाई की वेल्यों हमें मِन केंट लिए कि कुछेशन में आगे एक हिंट और दिया है तो टोटल कॉस्ट जो है वो 90 रुपीज कॉषिन में क्या दिया है यह हिंट टोटल कॉस्ट जो है कि वह 90 रुपीज है टोटल कॉस्ट हम लोग कैसे निकाल सकूंता है माली लिजिए एक article a number of article माली पुर्व कि बताईए टौटल कॉस्ट कितना होगा ह two total कॉस्ट क्रीक टीकल सिंगे five hundred तरह यहां पर देखिए number of article cost of article y है total cost 2 multiply 177 और हमें total तूटल कोदीया है टूटल कोस्ट हमें question मी दे दिए रि death ऐसा तों निकाला आइट वाई एक्सलिया बराबर नाइनटी होगा वास कि टोटल कोश्च हमने एक तरीकेश निकाल एक्साइड जाए कोय करें टोटल कउस्थ इत्वोर्ड कोश्चिंतार में धीया कि निडिया धी om तो टोटल कॉस्ट के जगा यानि यह एकस वाई रख दिया और जहां 90 दो आई पहले से हमें य की भी तो वैलू करता है तू एकस प्लस त्री रख देंगे तिह जागा एकस टू आई सारी टू एकस प्स थी पोस्ट टू 90 अब एकस टू एकस मुल्टिप्ला गद के जागा ट इक्वेशन यानि अभी तक सिर्फ और सिर्फ हम लोग बना पाएं हैं सौल नहीं किया है इस कॉड़ेटी की क्वेशन को सौल करेंगे तो अगर जिन्होंने कुश्चन नंबर टू पार्ट टू देखा है उनको ये कुश्चन सौ परसेंट जोंगा ठीक है फटा-फट पहल मिल्टीप्लाइब एंगे ऑफ़ में 180 एटी की ऐसे फ्रक्टर जोनने यिनको मनेस कमें त्री आजा जिन को माइनेश कने पर 3 आजाए 180 का प्राउंट फ्क्टर आजेश्न करेंगे व हमें vap अ एसे fixator 180 का फेक्टटर जिनको me से संब इस्तामाल करेंगा 12 के मालोटS को सब्सक्राइब। कई लोग यह एक्स लिखना भूल जाते हैं तो ध्यान दीजेगा और यह प्लस साइन भी है तो यह अगर टू एक्स स्क्वेर प्लस 15 और यह एक्स मिलके क्या जाएगा 15 एक्स कि इन दोने में कुछ खौमन पिकय को माने गों ट्रह प्लस एक्स्वेर में डूनों में क्या कॉमन आइगा ड्रोल और ना इनर्टी मता गए क्या ड्रोन कर लिजिए अगर कॉमेंट भूनने में दिक्क्त आ रहा है तो 12 और 90 का स सी एफ निकल लीजी तो 6 आईगा ससी करके देख लिए अगर 12 और 90 में कुछ कॉमेंट होने में दिक्क्त आ रहा है एक स्टोन कोमन आएंगा इन दोनों में इसके पास थे तो एक साइने प्लत तो और आगे साइन जो हता है वो तो कोमन आता ही है तो इसलिए माइने सिक्स और अंदर क्या बसता है यहां पर हो यानि टू एक्स प्लस 55 15 वोट दिखेगा वे कासा दीरो यहांपे बिट्डीन है यहां यहां पर बी टू एक्स पलस 15 है ठीक है इन सबको मिठा दे रहा हूं उमीद कतर हम आप लोग कर चुके होंगे तो 2x plus 15 common लेंगे तो बचेगा क्या x और minus 6 तिया पर जाएगा x or minus 6 cos to 0 अब या तो यह 0 को equal होगा या तो यह 0 को equal होगा है तो 2x plus 15 को 0 को equal कर देंगे x minus 6 को 0 को equal कर देंगे तो जब यहां से 15 15 को नीचे लेंगे तो minus 15 by 2 होगा minus 6 को देंगे तो प्लस 6 एक वैलू आगी दू वैलिव आहिए एक negative एक positive negative आला लेंगे नहीं क्योंकि number of article negative कैसे हो सकता है आप यह कहेंगे कि-15 by 2 books आप खर देंगे नहीं करें तो यह वैलू पॉसिबल नहीं यह निचे आर्टिकल खड़ें यह पता चाहिए नंबर आफ आर्टिकल निकल लिए नंबर आफ आर्टिकल कितना आया है यह 6 आया कोस्ट भी निकाला आ लाना है कोस्ट आफ इच आठिकल वह था वाई वाई की वैल्लो टू एक्स प्लस थी है कोस्ट ऑफ आप आटिकल यह था अब आटिकल को बनाने में 15 रुपए लगेंगे और चैंड बन रहे हैं तो अगर एक आटिकल को बनाने में पंद्रे रुपे लग रहे हैं छे आटिकल बनने का कॉस्ट नाइंटी रुपीज ही दोगा जोगी यहां पर था भी यहां पर देखें नाइंटी दिया है छे और पंद्रे को मिल्टिप्लाइ करें नाइंटी आएगा तो हमारा अंसर सही है अमीद कता हम आपको यह क्वेशन होना होगा इस क्वेशन के साथ ही एक्सराइज खतम होता है आज से इतना ही मिलते हैं लिवड़ों में जिसमें लोग नियू इससाइज के क्वेशन करेंगे तब तक के लिए गुडबाए